नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते करक राशी वालों दोस्तों आप शबी का हर्दिक अभिनंदन है आज की श्कार करम में जे दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आज की इस वीडियो के माध्यम शे हम आपको जिवन की वह अमुल वस्तु परदान क देने वाले हैं जिने जानकर आपका जीवन शमर जाएगा जया दोसों हम आप शुबी को बता दें कि आने वाले दस दिनों में आपको ने जिंदगी की वह अमुल वस्तु को प्राप्त कर सकते ही जिन के लिए आप इस धर्ती पर आये जबो सो ये कलिव का दोर चर्णाह है आपको शही दिसाद नहीं पा रहा है लेकिन दोस्व में आप शुभी को बता दी कि आज कि यूग में जो भी व्यक्ति न बात को शुन लेगा जो भी वैक्ति इन बातों को अपनी जूनकाल पर ध्यान में रख लेगा तो दोस्व यकीन भूलेनात लिकर भूलेनात को परिणाम कर लें सब्सक्राइब करते हैं श्रूआ करते हैं बहुत अच्छे ग्यांस इक अबार की बात बगवान स्री किष्ण के एक नन्य बगत अपनी जुनकाल में बहुत ही ज्यादा प्रशान हो चुके थे जे दोस्तों और अपने श्री किष्ण से यह गोहर लगा रहे थे कि हे में अपने शर्णु में लेने क्योंकि यह दुनिया अजीब है यह अच्छी लोगों को धोखा और बूरी लोग को मौका जरूर मिलता है तो दोस्तों भगवान श्री किष्ण अपने भक्तों की यह फुकार सुनकर वहां परकड़ोंकर उन्हें यह ज्यान देते हैं कि हेवास यह कल्योंग चल रहा है इसलिए यह विचार दिल से निकाल देजिए कि बिना मतलब के कोई कि लोग उसे पाने के लिए आपसे चुड़े रहे खुद को खाली मत होने देना क्योंकि लोग खाली चीजों को कच्रे के डिब्बे में डाल देते हैं तो दोस्तों भगवान श्री किष्ण का यह बात उनके भक्त को बहुत ही ज़्यादा दिल पर लगी और वह पश्रन भ आगा हो यह स्विक्षा आपको शमझ में आई हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और इनके लिए कमेंट बोक्ष में लिए जैस रिक्रिष्णा रादे रादे तो आई दोस्तों सके शाथ बात करते हैं कि तीश मैश लेकर जो दस जून का श्रमें होगा आ गरों की बहुत यह स्थिती बन रही है करमें बहुत यह अच्छे बदलाब होने वाले हैं लेकिन दोस्तों यह शमी गरों का यह शंकेत है कि आपको शावधान भी रहना चाहिए क्योंकि जहां बड़े आपको मुझे मिलेंगे वहाँ पर आपको शोट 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 बातों क अब ध्यान रगना होगा वरना आपकी कर्मों का फल दुष्ट और अत्माय वाले लोग ले जाएंगे तो दोस्तों यह शमी आपको कुछ चीज़ों को लेकर शावधाने नहीं होगा तो दोस्तों वीडियो को आप अंत तक देखिएगा हलांकि दोस्तों आपको घबराने क अब शक्ता नहीं है कि दोस्तों भगवान जानते हैं कि आपने किस चीज के लिए कितना शबर किया है कितना मेहनत और कितना प्रिश्रम किया है वह दोस्तों आप यकीन मानिए कि आपके शबर के हर पल की कीमत अदा होगी बश आप भगवान के उपर विश्वास रखकर इस चलकर आपके लिए लाब दाएक शक्त होगा दोस्तों परतियों की परिशा के तयारी कर रहे लोगों के लिए शमय यहसमी बहुत यह चाश्मय होगा इसको प्रांदी दोस्तों यहसमी दोपर के बाद अचानक से कुछ खर्शी आपके शमने आएंगे जिनके वज़े से थोड में रखकर निरले लेने की कोशिश करें परिवार की परती अधिक भाव होकर आप किसे भी निरले में बदला उना सकते हैं जिसका फाइदा आपको तुरंद नजर आएगा लेकिन दोस्तों दूर दिश्ट्रे से दिखाए जाए तो इस निरले से जुड़े नुक्सान को भ आपके दिंचरे अगली जिसे में होंगे दोस्तों आप जो है कुछ नया शुकने के रिए यस में उत्चुक रहेंगे किसी खास व्यक्ति से मेल जोर बढ़ेगा घर की मरमत वा फिर सुधार शमदी उजनाये भी बनेंगी जीवन की प्रती आपका शकात्मक रवाया आपको जो है व्यक्ति तुमें निखार लाएगा तथा दोस्तों आप उपने जिवधारियों को भी यस में बखो भी निमाने वाले हैं इसके उप्रांदी दोस्तों यस में पैत्रिक शंपती या फिर किसी बटवारी शंपती बात की वज़शे भाईयों से अनुबन हो शकती है आ खस्तिती आपके पक्ष्मे होगी जिन बातों का निरले आप अभी तक नहीं ले पा रहे थे तो उन बातों के बारे में आपको जो है क्लेटी नजर्आएगी जिसकी वज़शे उचीतर निरले लेना आपके लिए यस में आशान होगा इसको प्रांदी दोस्तों यह शंपत लिए उसे में होंगे भागे का शीतारा जोश्य परवल होकर रुक वह कारियों में घती ब्रदान करेगा घर के बड़े बजर्गों का जोए पथ परदर्शक के रूप में आपको स्यूख करेंगे दोस्तों किसी जोखिम क्रिए उचित होगा वहां तदा मर्शनेरी से समधित समान का सावधाने से इस्तमाल करें यह आप के लिए यह समें बहतर होगी इसको प्रांदी दोस्तों यह में अधिकतर काम आपकी मर्जी के नुशार और वक्त से पहले होने के वज़र से जो है सिमन पर बना तनाव भी कम ह काम करने का जो असान तरीका भी आपको यह उच्व में प्राप्त होगा शूख समाधान प्राप्त होने के वज़र से जीवन के प्रति आपका यह में उत्ता बढ़ सकता है इसको प्रांदी दोस्तों यह में कारेस्तल आप फिर वह उस्ता को जो है कोई नया लुक देने के यह आप विश्य सगे से सलाल लेल सकते हैं अचानक लाप की प्राप्ती होगी जिससे आरती स्थिति यह में बहतर होगी वह दोस्तों यह में आप किसी भी काम को मजबूरी वश्च ना करें अनिता आप पर यह में तराव हाविश्च हो सकता है दोस्तों आपके कोई पीरिय या फिर गुम हो शकती है भाईयों से यह में मन मुठाव की स्थिति भी रह शकती है दोस्तों घर में चल रहा विवाद किसी पारवारिक सदस्थ की मधस्ता से हल भी हो शकता है इसको प्रांद यह में आपकी आमदनी बन सकती है लेकिन दोस्तों अधिकतर खर्चों को किस तरह से कम किया जाए इस बात पर भी आपका यश्मे ध्यान रहेगा कुछ बातों में निर्ले नो लेपाना आपको बेचेन बना शकता है दोस्तों यह में अपनी मन स्थिति इस्तिर रखें दोस्तों इस लिए निरले लेते श्मे आपको दोबारा चांच करना और आगे आत्मक मिलने में आपका मन सोह परशन रहेगा दोस्तों तकनिकी तथा क्लात्मक छेतर से जुड़े वयुशाय में यश्मे सफलता मिलेगा यश्मे हाथ में आए अवश्वरों का पूरा सब पूरा लाब उठाए दोस्तों यह आपके केरियर के लिए बहतर होंगे इसके उ दोस्तों वयुशाय में निवेश करने के लिए शमय जो है बहुत अत्तम समय होगा नोकरी पेशा लोगों को कोई महत्पुन ओथरेटी भी यश्मे अपने बहुश्री मिल सकती है दोस्तों वयुशाय के लिए सफलता दायक समय होगा आप कड़ी परतियस परता का स्रामना क दोस्तों आपको चांद बुचकर कर सकते हैं इसलिए दोस्तों आपको चुक्रना रहने की भी यश्मे आवशकता होंगी हलांकि दोस्तों आपके उपर कोई भी नकार्तमग अशर नहीं पड़ेगा तरकी माई बधा यश में दूर होंगी इसके उपरांदे दोस्तों यश में आपके लिज़ शमय होंगी अगर आपकी लब लाइप के लोगर बात करें तो दोस्तों यश में दामपद दिजवन शुकमय रहेगा परिवार के साथ मोज मस्ती में शमय वैतित होगा तथा दोस्तों यश में किसी व्यवाई कारिकरम में जाने का आपको अमंतरन भी प्रांपत हो शकता है इसको प्रांद दोस्तों यश्मी आपके द्वारा ले गए निरले का अशर आपकी रिलेशन्शिप पर पढ़ेगा इसलिए दोस्तों निरले लेते समी सोच समझ कर निरले ले ये आपके लिए उचीत होगे इसको परांदे दोस्तों यश्मी आपके लव लाइप के लिए जो समय होंगे दोस्तों परिवार में खुशी बात को लेकर पती पतनी की बिच कोछ नौक जोंक भी हो शकती है परांदे दोस्तों आपसे सूज बुश से शमस्या सूलज जाएंगी और रिस्तों में नई ताज़गी भी आएंगी दोस्तों रोमांश के मामलों में शमय जो है बहुत ही उत्तम शमय होगा इसको परांदे दोस्तों यश्मी आपके लिए जो समय होगे दोस्तों जिवन सातित परिवार का यश्मे भरपुर्ष योग प्राप्त होगा आपको हर छेतर में यश्मे लाप मिलेगा दोस्तों जिससे आपका आत्मबल भी यश्मे बना रहेगा प्रेम शमन्दों में भी यश्मे सफलता की योग बने हुए है इसके उपरांदी दोस्तों यश्मे अगर आपकी स्वास्त को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मे आँखों में पीड़ा मैसुस हो सकती है तिता कोई पुरणा शारिक रोग भी पुना उठने से आपके मन में थोड़ा सा चिंता भी हो सकता है इसलिए दोस्तों स्वास्त के अस्तर पर भी आप यसमे जाएं